नमस्ते सभी को। और आज मैं इस बारे में बोलने वाला हूँ कि कुछ लोग भाई मुझे और इंडियंस को खासकर मातृभूमि का पाठ सिखाने की कोशिश कर रहे थे, तो मैं उसके लिए एक चीज़ बताना चाहता हूँ आपको, अगर नहीं पता होगा तो। इंडियंस को मोस्टली पता होगा जो football को फॉलो करते होंगे कि भाई Premier League का नाम तो सुना ही होगा। Premier League दुनिया की सबसे अच्छी लीग बोलते हैं उसको football की। तो हमारे एक indian प्लेयर है जो अभी India अंडर 23 टीम में गए हुए हैं यूएई क्वालिफायर्स के लिए। तो अब आप ये कहानी उनकी बड़ी खतरनाक है कि वो football की बहुत बेहतर ट्रेनिंग और बहुत अच्छे लेवल पर खेलना चाहते थे। तो वो इंग्लैंड चले गए थे चौदह साल की एज में, india छोड़ के मम्मी के साथ। और वहाँ पर क्वींस पार्क रेंजर्स जो Premier League क्लब है, अभी शायद वो रेलीगेट हो चुका है, उस टीम में उनका सिलेक्शन हो गया था अंडर फिफ्टीन में। ठीक है, ये पहली तो अचीवमेंट ये हो गई, ठीक। और क्वींस पार्क रेंजर्स में ही खेलते हुए वहाँ से उनको भेजा गया था वाटफोर्ड एफसी में। तो वाटफोर्ड एफसी जो है Premier League खेलता है, आपने देखा ही होगा। तो वाटफोर्ड एफसी की टीम में ट्रायल के लिए गए थे वो, और वहाँ पर अंडर सिक्सटीन में भी वो सिलेक्ट हो गए। और वाटफोर्ड एफसी ने उनको बोला कि हम आपको हमारे फ्यूचर प्लान्स जो है जिसमें आप सीनियर टीम में खेलोगे उसमें हम आपको डाल रहे हैं, लेकिन आपको पोर्तुगाल की सिटीजनशिप लेना पड़ेगा और india की छोड़ना पड़ेगा। तो आप सोच सकते हैं कि एक पंद्रह साल के बच्चे को कोई Premier League क्लब ये एक ड्रीम देता हो कि आप अपनी नेशनलिटी छोड़ो, पोर्तुगाल की नेशनलिटी लो और आपको हम इस क्लब में रखेंगे और आगे आप इससे Premier League भी खेलने वाले हो। इतना बड़ा सामने तुम्हारे रखा है मतलब ये ऑफर। और आप सोचिए कि एक पंद्रह साल का बच्चा अगर Premier League के अंडर सिक्सटीन टीम में है, वहां पर वो ट्रेनिंग और डेवलपमेंट उसका होगा, तो वही पंद्रह साल का प्लेयर पोर्तुगाल की अंडर एटीन टीम ज्वाइन करेगा, फिर नाइनटीन करेगा, और हो सकता है कि वो सीनियर टीम तक भी पहुंचे, क्योंकि इंग्लैंड की ट्रेनिंग बहुत अच्छी होती है। तो हमारे भाई Princeton Rebello जो है, उन्होंने क्या किया कि ये ऑफर को उन्होंने ठुकरा दिया, ये बोल के कि मैं india के लिए खेलना चाहता हूँ और अगर मुझे ये सब चीज़ करना पड़ रहा है और india की सिटीजनशिप छोड़ना पड़ रहा है तो मैं ये वाटफोर्ड एफसी और ये कुछ कहीं नहीं खेलना चाहता, मैं वापस india चला जाऊंगा। और ये सब छोड़ के ऐसा लात मार के india आ गए हो। तो वैसे देखा जाए करियर के हिसाब से तो बहुत बड़ा, उन्होंने बहुत बड़ा त्याग किया देश के लिए। और कई लोग उनको मूर्ख भी बोलेंगे आप में से कई कि यार उतना बड़ा ऑफर छोड़ दिया, पुर्तगाल की नेशनल टीम में जा सकता था, इतने अच्छे Premier League खेलता आगे चल के। लेकिन ये उन लोगों के लिए एक तमाचा होगा जो मातृभूमि और मदरलैंड की बातें करते हैं ना, और भैया sunilchhetri सर को बड़ी बुरी बुरी बातें बोल रहे हैं। एक लेजेंड को, अगर तुम एक लेजेंड के लिए तुम्हारे अंदर respect नहीं है कोई भी indian किसी भी किसी भी कंट्री के लेजेंडरी प्लेयर की कोई इंसल्ट नहीं करता। ये हमको हमारे स्कूल्स में और हमारे टीचर्स सब सिखाते हैं कि बड़ों की respect कैसे की जाती है, समझ गए? और एक और बात, किसी की टीम में कहीं का प्लेयर आके ज्वाइन हो जाए, indian को उससे कोई ना जेलसी होती है ना कुछ, क्योंकि हमको पता है what we are doing for our development और हमारे फ्यूचर के लिए। तो हमको किसी को कोई दिक्कत नहीं है, हम बहुत सही कर रहे हैं, जैसा कर रहे हैं बहुत सही कर रहे हैं। और अगर आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, लेकिन हमारी ग्रोथ हमको दिख रही है कि हम किस तरीके से कर रहे हैं। तो ऐसा है कि Princeton Rebello, ये नाम आप याद रखिए सभी कि भाई उन्होंने एक सेक्रीफाइस दिया हमारे देश के लिए। और आज ऐसा भी नहीं उधर से आके वो कहीं गायब हो गए, उधर से आके अभी वो indiansuperleague में गोवा से खेलते हैं और indian अंडर 23 टीम में भी खेलने भी गए हुए हैं और आगे चल के हो सकता है india टीम भी ज्वाइन करेंगे सीनियर नेशनल। तो ये होता है प्रोफेशनलिज्म कि बड़े क्लब को छोड़ के भी आ रहे हैं तो एक लेवल मेंटेन करके रखा हुआ है। तो I hope कि आप Princeton Rebello को जो नहीं जानते होंगे वो जान चुके होंगे और आप Instagram वगैरह पे भी उनको फॉलो करें, क्योंकि हमारे देश के यार इतने अच्छे खिलाड़ी है वो, तो आप जरूर उनको सपोर्ट देना चाहिए हमको। और अब देखते हैं कि अंडर 23 क्वालिफायर्स में हमारी टीम क्या करती है। मैचेस की स्ट्रीमिंग वाली इन्फो तो आपको पता चली गई होगी कि सोशल मीडिया हैंडल जो indian टीम के उस पर आएगा मैच, और मैच जरूर देखिएगा। तो I hope कि अगर आपको प्रिंसटन भाई के बारे में जानकारी नहीं रही होगी तो अभी मिल गई होगी, या आप ऑलरेडी जानते होंगे तो आपको ऑलरेडी प्राउड फील करते होंगे प्रिंसटन भाई के ऊपर। तो बस यही है, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।